आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Bacterial colonies that have a foreign DNA fragment inserted into the plasmid will appear white because होता क्या है कि हमने अब अपना एक जीन लिया, हमने एक लिया plasmid, ये रहा plasmid, इसके अंदर डाल दिया एक फॉरेन जीन, ये वाला पार्ट है मेरा फॉरेन जीन, जिसको हम क्या बोलते हैं, जीन ऑफ इंटरेस्ट बोलते हैं। अब इस plasmid को हमने ट्रांसफर कर दिया बैक्टीरिया के अंदर। अब इस plasmid का काम क्या होता है, इस plasmid का काम होता है प्रोटीन्स बनाना, प्रोटीन्स बनाना। तो अब कैसे पता चले कि हम पे जो बैक्टीरिया प्रेजेंट है, हम पे जो बैक्टीरिया की, अब ऐसा तो है नहीं कि मैं एक सिंगल बैक्टीरिया निकालूंगी, मुझे तो पता ही नहीं कि एक सिंगल बैक्टीरिया कैसे निकलेगा, हमें बैक्टीरिया दिख थोड़ी रहे हैं। तो हम बैक्टीरिया की कॉलोनीज लेते हैं, कॉलोनीज लेकर के उनमें ये plasmid ट्रांसफर कर देंगे। ये plasmid जब हम ट्रांसफर करेंगे तो हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा वाला बैक्टीरिया है जिसके अंदर हमारा जो plasmid है वो पहुंच चुका है। ये चीज़ हमें कैसे पता चलेगी, तो इसके लिए हमारे पास क्या होती है, रिकॉम्बिनेशन टेक्निक्स होती हैं। रिकॉम्बिनेशन टेक्निक्स, इन टेक्निक्स को क्या बोला जाता है, screening techniques. Screening techniques, screening का मतलब क्या होता है, स्क्रीनिंग का मतलब अगर कभी सुना हो कि हम स्क्रीन करते जा रहे हैं यहाँ पे लोगों को, इसका मतलब चेकिंग करते जा रहे हैं। तो ऐसी चेकिंग करते हैं कि जिन जिन के अंदर हमारा plasmid इंसर्ट हो गया है, प्रोटीन बना रहा है वो, तो उन बैक्टीरिया की हम कैसे चेकिंग करें। तो हम एक क्या चीज़ करते हैं कि जो plasmid होता है, हम plasmid के किसी ऐसी जगह पर इंसर्ट जीन ऑफ इंटरेस्ट को डाल देते हैं जहां से ये plasmid जो है कोई प्रोटीन बनाता है, कोई इंपॉर्टेंट प्रोटीन बनाता है। जैसे अगर हम एग्जाम्पल लें ई कोलाई का, ई कोलाई, ई कोलाई जो बैक्टीरिया है इसके plasmid को क्या बोला जाता है, इसका plasmid होता है P B R three two two, ये होता है इसका plasmid. इसके plasmid के अंदर एक ऐसा साइट होती है, एक ऐसा जीन होता है, सपोज वो जीन जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये जीन है। इस जीन का काम होता है बीटा गैलेक्टो, बीटा गैलेक्टोसाइडेस बनाना। बीटा गैलेक्टोसाइडेस जो है ये एंजाइम होता है, इसकी, इसको जो बनाना होता है, ये बनाने का जीन सपोज यहाँ पे है। तो हमने क्या किया कि हमने इंसर्शन ऐसी जगह पे लगाया जहां पे से कोई प्रोटीन बन रहा है। ये क्या है, ये एक प्रोटीन है। एंजाइम क्या होते हैं, प्रोटीन होते हैं सबके सब। अब यहाँ पर इंसर्शन लगाने से ये हुआ कि जिन भी बैक्टीरिया के अंदर ये वाला प्रोटीन बन जाएगा उनमें हमें पता चल जाएगा कि हमारा जो plasmid है वो इंसर्ट नहीं हुआ है। ऐसा क्यों? क्योंकि, अ, उनमें जो हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो ढंग से इंसर्ट नहीं हुआ है। ऐसा क्यों होगा कि अगर जीन ऑफ इंटरेस्ट हमारा ढंग से इंसर्ट हो गया तो उससे क्या होगा कि उससे ये वाला जो एरिया है, ये जो प्रोटीन है, ये एक्सप्रेस ही नहीं हो पाएगा, क्योंकि प्रोटीन का तो बीच में सीक्वेंस ही हट गया। अब सीक्वेंस ही नहीं बचेगा तो प्रोटीन कैसे एक्सप्रेस होगा।
तो इसलिए क्या बोला जाता है कि ये जो अगर जिस भी plasmid के अंदर हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट अगर इंसर्ट हो चुका है तो वो वाले बैक्टीरिया ये प्रोटीन बना ही नहीं पाएंगे। तो इसकी आप टेस्टिंग कैसे करते हैं कि हमने कुछ बैक्टीरिया ले, बैक्टीरिया वन, कॉलोनी वन ली हमने एंड कॉलोनी टू ली। कॉलोनी वन को मैंने ट्रीट किया एक केमिकल के साथ जो होता है X gal I P G. X gal ही याद रख लो, वही बहुत है। एंड इस वाली कॉलोनी को भी मैंने ट्रीट किया एक्स गैल के साथ। इन दोनों कॉलोनी को जब मैंने ट्रीट किया तो एक कॉलोनी का तो कलर मेरे को दिखा वाइट एंड एक कॉलोनी का कलर दिखा मुझे ब्लू। ये जो चेंज आया है कि एक का तो वाइट आया एक का ब्लू आया, ये इसलिए आया है क्योंकि जो वाइट कॉलोनीज है इन्होंने प्रोटीन नहीं बनाया, इन्होंने प्रोटीन नहीं बनाया। वो मुझे कैसे पता चला कि एक्स गैल एक ऐसा कंपाउंड है जो इस प्रोटीन के साथ बीटा गैल के साथ रिएक्ट करके, जब ये बीटा गैल के साथ रिएक्ट करता है तो ये क्या कलर देता है, ये कलर देता है ब्लू कलर। इसका जो कलर होता है, यूजुअल जो कलर होता है एक्स गैल का, वो होता है वाइट कलर। तो वाइट कलर की कॉलोनीज मिलेंगी तो इसका मतलब एक्स गैल ने किसी भी प्रोटीन के साथ रिएक्ट नहीं किया। प्रोटीन के साथ रिएक्ट इसलिए नहीं किया क्योंकि प्रोटीन प्रोड्यूस ही नहीं हो पाया। जबकि जो ब्लू कॉलोनीज होंगी उनमें क्या कलर, उनमें क्योंकि ब्लू कलर है इसका मतलब एक्स गैल ने जो है बीटा गैल के साथ रिएक्ट किया है। इसका मतलब ये वो बैक्टीरिया है जिनके अंदर प्रोटीन बना है एंड प्रोटीन तभी बनेगा जब मेरा ये वाला सीक्वेंस इधर इंसर्ट ही नहीं हुआ होगा। इसका मतलब मेरा जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है उन बैक्टीरिया में प्रेजेंट ही नहीं है। अगर उनमें मेरा जीन ऑफ इंटरेस्ट ही नहीं प्रेजेंट तो वो प्रोटीन ही नहीं बना पाएंगे। तो इसीलिए जो यहाँ पे बोला गया कि bacterial colonies that have a foreign DNA fragment inserted in the plasmid will appear white because उनके अंदर हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट जो है वो इंसर्ट हो गया है, जीन ऑफ इंटरेस्ट जो है वो इंसर्ट हो चुका है, इसलिए।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।